ओम श्री गुरुवे नमा, नमस्कार दिथियों की घटाबढ़ी के कारण सुरू से ही दुबधा रही है कि इस बार दीपावली किस दिन मनाई जाएगी अलग-अलग विद्वान अपने हिसाब से 31 अक्टूबर या 1 नुवंबर की तारीक बताते रहे लेकिन पूरे देश में एक साथ दीपावली कब मनाई जाए इस पर एक राय नहीं बन पा रही थी लेकिन अब इस विशे पर विद्वानों को ले करके सोध हो चुका है और उन्होंने क्या निर्ने लिया है जानेंगे इस वीडियो में दीपावली एक ऐसा तेवहार है जिसका सभी को पूरे साल बेसबरी से इंतजार रहता है दीपावली पूरे पाँच दिन का उत्सो है जो की धन्तेरस से लेकर भाई दूस्दक मनाया जाता है आईए जानते हैं इस पाँच दिवस्य दीपोच सो पर्व में किस दिन कौन सा पर्व मनाया जाएगा शुरुआत करते हैं पर्थम दिन के पर्व धन्तेरस से धन्तेरस कार्थिक मास के किर्ष्नपच की 23 तिथी को मनाई जाती है इस साल धन्तेरस 29 अक्टूबर मंगलवार को मनाई जाएगी इस दिन सोने चांदी के आभूसर और नए बरतन खरीदने की परंपरा वर्सों से चली आ रही है धन्तेरस का पर्व भगवान धन्मंतरी की जैन्ती के रूप में मनाया जाता है इस दिन धन के देवता कुवेर जी के साथ ही धन की देवी मालच्मी और गणेश जी की पूजा की जाती है ऐसी मानिता है की धन्तेरस के सुब आउसर पर घर में नई जाडू और धन्या लाने से मालच्मी प्रसन होकर पूरे साल धन सम्रिधी बढ़ाती हैं और किरपा बरसाती हैं चोटी दीपावली, हनुमान जेन्ती और नरक चतुरदसी का पर्म कार्टिक मास के किरशन पच्च की चतुरदसी तिथी को छोटी दीपावली मनाई जाती है छोटी दीपावली इस बार 30 अक्टूबर को मनाई जाएगी इसे नरक चतुरदसी भी कहते हैं इस दिन पौरारिक मानिताओं के अनुसार हनुमान जी की जेन्ती भी मनाई जाती है साथ ही इसे रूप चोटस और छोटी दीपावली भी कहते हैं इस दिन दच्चन दिसा में यमदेवता के नाम का दीपग भी जलाया जाता है साथ ही इस दिन हर्मान जी को बूंदी के लड़ू का भोग लगाना और चोला चड़ाना भी बहुत शुप माना जाता है अब बात कर लेते हैं जनजन की आस्था के पर्व दीपावली की इस बार दीपावली महापर्व 31 अक्टूबर दिन गुरुवार को मनाई जाएगी भ्रम की इस्थिती के निवारण हेतु कासी में जुटे विद्ध्वानों ने यह तै कर दिया है कि पूरे देश में एक साथ 31 अक्टूबर को ही दीपावली मनाई जाएगी गणितीय मानों, धर्म सास्त्रिय वचनों, द्रिश एवं पारम परिकमतों के आधार पर सर्वसम्मत से इसी दिन दीपावली मनाने को सास्त्रुचित बताया गया है दरासल दीपावली का तेवहार कार्दिक मास की अमावस्यातिथी को मनाया जाता है और प्रदोसकाल के बाद दीपावली की पूजा की जाती है पंचांग के अमसार इस साल अमावस्यातिथी 31 अक्टूबर को दोपहर के बाद तीन बजगर के बावन मिनट पर सुरू होकर एक नवंबर को शाम छे बजगर के सोला मिनट तक रहेगी यानि की 31 अक्टूबर की रात को अमावस्यातिथी विद्दमान रहेगी इसलिए 31 अक्टूबर की रात को ही दीपावली मनाना तर्क संगत होगा 31 अक्टूबर को रात में ही लच्चमी पूजन, काली पूजन और निसीत काल की पूजा की जाएगी मध्यरात्री की पूजा भी 31 अक्टूबर की रात को ही करना सर्व मान्य होगा जबकि अमावस्या से जुड़े दान पुन्नी के कार और पित कर्म आदी एक नमंबर को शुभा के वक्त करना उचित होगा गोवर्धन पूजा वा अन्नकूट गोवर्धन पूजा दीपावली के अगले दिन होती है इसे अन्नकूट पर्व के नाम से भी जाना जाता है इस बार गोवर्धन पूजा दो नमंबर को होगी और आलिक मानिताओं के अनुसार द्वापर युग में भगवान श्री कृष्ण ने गोवर्धन परवत को अपनी एक उंगली पर उठा कर सभी मतुरावासियों की भीशन वर्षा से रच्छा की थी तब से इस पर्व को गोवर्धन पूजा के रूप में हर साल मनाते हैं इस दिन भगवान कृष्ण की पूजा की जाती है और अनकूट का भोग लगाया जाता है भाईदूज भाईदूज दीपावली के महा उच्सो का आखरी दिन होता है कार्टिक मास के सुकल पच्च की दुद्या को भाईदूज का पर्प मनाया जाता है इस साल भाईदूज दीन नमबर को मनाई जाएगी इसे यम दुद्या भी कहते हैं इस दिन यमराज अपनी बहन यमना से मिलने पृत्वी लोग पर आए थे और बहन यमना ने अपने भाईदूज को तिलक करके उनके मंगल में जीवन की कामना की थी तभी से हर साल इस सुब मौके पर बहने अपने भाईएओं को टीका करती हैं और उनकी दिरखायू की कामना करती हैं तो या थी पांच दिवसी महापर्व कीति थी और उनके महत से जुड़ी संपूर्ण जानकारी उम्मीद करता हूँ कि आप को या जानकारी जरूर अच्छी लगी होगी अगर हाँ तो वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करें साथ में कमेंट में या वीडियो आप कहां से देख रहे हैं या हमें जरूर बताए शीक्र मिलेंगे एक नई वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ तब तक मैं विवेक कुमार सरवास्तो आप से विदा चाहूँगा धन्यवाद